दोस्तों, क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि आखिर नेत्रहीनों के सपने कैसे होते हैं? चलिए आज के इस खास वीडियो में यही जानते हैं। आप देख रहे हैं Healthy India, जहां हम बात करते हैं ह्यूमन साइकोलॉजी की, ह्यूमन बिहेवियर, कुछ खास इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और कुछ खास केस स्टडीज की, ताकि आपका कल सुनहरा हो सके। दोस्तों, नेत्रहीन को सपने आना या ना आना इस बात पर निर्भर करता है कि उनकी आंखों की रोशनी कब गई। हाँ, ये ज़रूर है कि समय के साथ अपने सपने धुंधले हो चलते हैं। हालांकि लोगों को जिज्ञासा ये रहती है कि नेत्रहीनों के सपने में क्या होता होगा, वह किस तरह के सपने देखते होंगे, या नेत्रहीनों के सपने आखिर होते कैसे हैं। ये सवाल अपने आप में ही इतना दिलचस्प है कि इसको हर कोई जानना चाहता है। आखिर नेत्रहीन व्यक्ति सपने कैसे देखते होंगे? ऐसे कई सवाल मन में आते हैं। क्या वो सच में सपने देखते होंगे? कितनी अजीब सी बात है ना, जो देख नहीं सकते क्या वो सपने देख सकते हैं? दरअसल सपने तो अपने आप ही आते हैं, वो किसी को भी आ सकते हैं। जो लोग जन्म से ही अंधे होते हैं वो लोग केवल साउंड से और अपने सेंसेस को महसूस करके सपने देख सकते हैं, लेकिन उनके सपने विजुअल नहीं होते क्योंकि उनको कभी भी कुछ दिखाई नहीं होता है, इसीलिए वो सपने में विजुअल का अनुभव नहीं कर पाते हैं। लेकिन जो लोग बाद में नेत्रहीन होते हैं वो लोग अपने सपने में विजुअल का अनुभव कर सकते हैं। कई शोधों में पाया गया है कि पैदाइशी ब्लाइंड लोगों को जीवन के बाद में ब्लाइंड हुए या नॉर्मल आईसाइट वाले लोगों से ज्यादा बुरे सपने आते हैं। जर्नल स्लीप मेडिसिन में प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार दृष्टिहीन लोगों में 25% सपने बुरे सपने होते हैं। वहीं सामान्य दृष्टि वाले लोगों में बुरे सपनों की तादाद मात्र 6% होती है। सन 2014 के डेनिश रिसर्च में पाया गया कि जिनकी आंखों की रोशनी 5 वर्ष या उसके बाद जाती है, वह नेत्रहीन होने के कुछ समय तक रंग और छवि आदि को सपने में देख पाते हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ ये छवि भी धुंधली होने लगती है। यूनिवर्सिटी ऑफ कोपेनहेगन और ग्लोस्ट्रप हॉस्पिटल के अनुसार पैदाइशी नेत्रहीनों के सपने में आकृति के बिना ही सपने होते हैं, यानी रंग, छवि ऐसी चीजें बिल्कुल नहीं दिखाई देती। उन्हें आवाजों और बिना आकृति वाली छवियों का एहसास होता है जो डरावना होता है। आपने अक्सर सुना होगा कि इस व्यक्ति ने अपनी आंखें दान में दे दी हैं। दरअसल बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो चाहते हैं कि उनके ना होने पर वो अपने शरीर के कुछ हिस्से अंग दान कर दें, जिससे किसी नेत्रहीन को दुनिया के रंग देखने का मौका मिल जाए। आजकल के युवा नेत्रदान को लेकर बहुत प्रोत्साहित होते नजर आते हैं, इसीलिए अंगदान को लेकर बच्चों को ज्ञान होना जरूरी है।
इससे किसी इंसान की मदद की जा सकती है। दोस्तों, आप भी अपने नेत्रदान करना ना भूलें, क्योंकि ये आपके मरने के बाद भी आपकी आंखें इस दुनिया को देख पाएंगी और शायद किसी को वह धुंधली दुनिया रंगीन दिख पाएगी। तो दोस्तों, आशा है ये खास वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करें। मिलेंगे अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।